Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, हम लड्डू गोपाल जी के लिए प्यारी सी ड्रेस और पगड़ी बनाने जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए जो ड्रेस बनाई है हमने तीन और चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाई है। आप सभी साइज़ में इस ड्रेस को बना सकते हैं और पगड़ी बनाई है हमने तीन नंबर लड्डू गोपाल जी की। तो आप वीडियो को पूरा देखते रहिए क्योंकि वीडियो में पगड़ी बनाना भी और ड्रेस बनाना भी बहुत ही आसान तरीके से समझाया गया है। तो आपको बताया गया है कि आप इसको कैसे बनाएँगे। तो आप हर साइज़ में इस ड्रेस को बना सकते हैं। देखिए, ये है हमारी ड्रेस। इसको देखिए आप कैसे बनाएँगे हर साइज़ में। सबसे पहले आप चोली बनाएँगे। चोली बनाने के बाद यहाँ से देखिए, अगर आप दो नंबर से स्टार्ट कर रहे हैं, दो नंबर, तीन नंबर कान्हा जी के लिए बना रही हैं, दो नंबर के लिए तो आप देखिए दो नंबर की चोली बना करके यहाँ से जो राउंड मैंने लगाए हैं, एक राउंड ये वाला कम लगाएँगे। और तीन और चार नंबर का ये मेज़रमेंट परफेक्ट है जो मैं आज वीडियो के अंदर आपको सिखा रही हूँ। और पाँच नंबर के लिए बनाएँगे तो आप यहाँ पर ये वाले राउंड और बढ़ा लेंगे। पाँच और छः नंबर के लिए दो राउंड और बढ़ा लें। बाकी ये पैटर्न सेम बनेगा। और अगर आप सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर में बना रही हैं तो आप चोली बना करके थोड़ा सा पहले प्लेन घेरा बनाएँ। प्लेन घेरा बनाने के बाद जैसे देखिए सबसे पहली रो लगाई है मैंने दो दो डबल क्रोशिया की तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा प्लेन घेरा बना ले यहाँ तक। उसके बाद फिर ये पैटर्न बनाना शुरू करें यहाँ से यहाँ तक और सबसे बाद में फिर ये वाला बनाएँ। और बड़े ही ड्रेस में आप जैसे मैंने यहाँ पर देखिए आठ ये फोर्थ क्रोशिया बनाए हैं, ट्रिपल क्रोशिया की तरह से बनते हैं। बड़ी ड्रेस में आप यहाँ पर इनको दस भी कर सकते हैं। आप देख लें कि आपके घेरे में झोल तो नहीं आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब जल्दी से हम इस ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
इस ड्रेस को बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हम दो कलर की वूल लेंगे, व्हाइट और ये देखिए स्काई ब्लू कलर की। और यहाँ पर जो क्रोशिया हुक लिया है, ये देखिए हमने दस नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। अब यहाँ पर देखिए चोली हमने बना करके रख ली है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले अब हमें देखिए क्या करना है। सबसे पहले वूल में हम नोट लगाएँगे और नोट लगाने के बाद इसको हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए आर्म होल के नीचे ये चेन है, यहाँ से हम शुरू कर देते हैं। यहाँ पर क्रोशिया को ऐसे डालेंगे और देखिए इस तरह से स्लिप नोट लगाएँगे। स्लिप नोट लगाने के बाद यहाँ पर तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर के इसी चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया बना देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे एक ही चेन में ये दो डबल क्रोशिया काउंट हो जाएँगे। फिर इससे नेक्स्ट वाली जो चेन है यहाँ पर जाएँगे, यहाँ भी दो डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर इससे नेक्स्ट चेन में भी दो डबल क्रोशिया। तो पूरे राउंड को हमें ऐसे ही कंप्लीट करना है। हर एक चेन में दो दो डबल क्रोशिया बनाते जाएँगे, देखिए इस तरह से, और राउंड कंप्लीट कर लेंगे।
लास्ट में राउंड को ज्वाइन करेंगे। शुरू में देखिए हमने तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाएँगे और यहाँ पर ऐसे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए हम एक चेन लेंगे और एक चेन बना करके इसी के अंदर जहाँ पर हमने चेन बनाई है ऐसे एक डबल क्रोशिया बना देंगे। और एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद हमें यहाँ पर दो चेन स्किप करनी है। तो देखिए नेक्स्ट ये वाली है एक चेन और ये दूसरी चेन, थर्ड चेन में जाएँगे और थर्ड चेन में जाकर हमने बनाया एक डबल क्रोशिया, फिर ये दूसरा डबल क्रोशिया और फिर तीसरा डबल क्रोशिया। तीन डबल क्रोशिया हमने एक चेन के अंदर बनाए, फिर हम दो चेन लेंगे और दो चेन लेकर के इसी के अंदर, इसी चेन के अंदर फिर से तीन बार डबल क्रोशिया बना देंगे। ये एक ही चेन के अंदर हमने देखिए यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाए, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया। इसके बाद फिर हमें दो चेन स्किप करनी है, एक दो, दो चेन स्किप करके तीसरी चेन में एक डबल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब फिर दो चेन स्किप करेंगे और थर्ड चेन में जा करके हमें जैसे देखिए यहाँ पर बनाया है तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया, ऐसे बनाना है एक ही चेन के अंदर। तो यहाँ पर देखिए हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर दो चेन बनाई और फिर इसी के अंदर तीन डबल क्रोशिया बनाए। ऐसे हम देखिए इसको कंप्लीट करना है। यहाँ पर देखिए, और फिर इसके बाद हमें जैसे यहाँ पर देखिए हमने ये तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाए, इसके बाद एक डबल क्रोशिया बनाया तो दो चेन स्किप करके एक डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर दो चेन स्किप करके तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया, इस तरह से पूरे राउंड को हम कंप्लीट करेंगे। लास्ट में आकर राउंड को ज्वाइन करेंगे। शुरू में देखिए हमने यहाँ पर ये जो डबल क्रोशिया बनाया हुआ है इसके ऊपर की चेन में जाएँगे यहाँ पर और यहाँ पर हम ऐसे स्लिप स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये हमारा घेरा बनना स्टार्ट हो गया है। अब हमें यहाँ से दूसरा राउंड लगाना है तो पहले हम एक चेन लेंगे और देखिए शुरू में हमने एक चेन बनाने के बाद ये जो डबल क्रोशिया बनाया था इसको हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे। तो फ्रंट पोस्ट हम कैसे बनाते हैं, क्रोशिया पर धागा लेते हैं और डबल क्रोशिया को हम ऐसे पिक करते हैं, ऐसे उठाते हैं, ऊपर चेन में से नहीं उठाते। देखिए ऊपर चेन में से हम उठाते हैं इस तरह से तो वो डबल क्रोशिया होता है। और इसको हम अगर ऐसे उठाते हैं डबल क्रोशिया को इस तरह से नीचे से तो इसको हम फ्रंट पोस्ट बोलते हैं। इसको थोड़ा सा लंबा करके बनाएँगे, धागा लंबा करेंगे, तीन का दो कर देंगे और दो का एक, तो ये फ्रंट पोस्ट बना। अब इसके बाद हमने देखिए तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं। तो पहला जो डबल क्रोशिया है इसको हम स्किप कर देंगे, छोड़ देंगे और यहाँ पर जो दो, दो डबल क्रोशिया है इनको बैक पोस्ट बनाएँगे। तो देखिए ये तो हमने बनाया था फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट बनाते हैं हम ऐसे पीछे से क्रोशिया को डालते हैं और डबल क्रोशिया को देखिए ऐसे इस तरह से ले लेते हैं और इसको हमने बनाया बैक पोस्ट। अब इससे दूसरे वाला जो डबल क्रोशिया है इसको भी हम बैक पोस्ट बनाएँगे, ऐसे क्रोशिया को डालेंगे और ऐसे पीछे की तरफ से निकाल देंगे। तो ये बन गए देखिए हमारे दो डबल क्रोशिया के ऊपर दो बैक पोस्ट। पहले वाला हमने स्किप कर दिया था, इसके बाद हम दो चेन के बीच में आ गए तो यहाँ पर बनाएँगे हम तीन डबल क्रोशिया। देखिए मैंने दो बना लिए और ये तीसरा डबल क्रोशिया, इसके बाद दो चेन और फिर इसी जगह पर फिर से तीन डबल क्रोशिया, यानी कि इस दो चेन के अंदर हमें तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया।
अब इसके बाद देखिए हमारे यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया है तो ये जो लास्ट वाला ये हमें छोड़ देना है और जो ये दो डबल क्रोशिया है इन पर हमें बैक पोस्ट बनाना है। इस तरह से बनाएँगे बैक पोस्ट, पीछे से क्रोशिया को डाल करके डबल क्रोशिया की तरह से इसको बुन लेंगे। फिर ये दूसरे वाला है डबल क्रोशिया, इसको भी देखिए ऐसे पिक करके यहाँ पर ये बैक पोस्ट बना देंगे। अब इसके बाद देखिए बीच में हमने एक डबल क्रोशिया लिया था, इसको बनाएँगे हम फ्रंट पोस्ट। तो फ्रंट पोस्ट को हम ऐसे आगे से पिक करेंगे और इस तरह से फ्रंट पोस्ट बना देंगे। अब यहाँ पर देखिए फिर हमारे तीन डबल क्रोशिया आ गए, तो पहले वाला हम स्किप कर देंगे और जो दूसरे वाला डबल क्रोशिया है इसको ऐसे बैक पोस्ट बनाएँगे और फिर इससे नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया इसको भी बैक पोस्ट बनाएँगे और फिर सेंटर में आ गए दो चेन के अंदर, यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, इसके बाद दो चेन और फिर इसी जगह पर तीन डबल क्रोशिया, एक, दो और ये तीन। अब बाकी देखिए हमारे तीन डबल क्रोशिया, दो के ऊपर हमें बैक पोस्ट बनाना है, तो जो पहले दो डबल क्रोशिया है इनके ऊपर ऐसे बैक पोस्ट बना लेंगे। ये हमने ये पहले पर बनाया और फिर ये दूसरे पर बनाया और लास्ट वाला छोड़ देंगे। अब बीच में एक डबल क्रोशिया आ गया, इसको बनाएँगे फ्रंट पोस्ट। तो पूरा राउंड हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। देखिए जिस तरह से मैं दो पैटर्न बनाई है सभी पर ऐसे करते जाना है और राउंड कंप्लीट करना है।
इस तरह से देखिए हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया। अब हम लास्ट में आ गए हैं तो यहाँ पर हम इसको ज्वाइन करेंगे। ये दे, देखिए जो डबल क्रोशिया था इसके ऊपर वाली चेन में जाकर ऐसे स्लिप स्टिच कर देंगे तो ये राउंड हमारा देखिए ज्वाइन हो गया। इस तरह से देखिए हमारा डिजाइन बनता जा रहा है ये। अब हम नेक्स्ट वाला राउंड लगाएँगे, सेम ऐसे ही बनेगा जैसे हमने अभी बनाया ये राउंड। मैं बता देती हूँ आपको, यहाँ पर एक चेन लेंगे, एक चेन लेकर के देखिए फ्रंट पोस्ट है, इसके ऊपर हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे, इस तरह से पिक करेंगे और इसको डबल क्रोशिया की तरह से ऐसे बुन लेंगे, ठीक है। इसके बाद अब देखिएगा यहाँ पर पहले बार में हमारे पहले राउंड में तीन डबल क्रोशिया थे, हमने पहला स्किप कर दिया था और दो पर बनाया था बैक पोस्ट। अब हमारे पास यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रोशिया है, तो पहला स्किप कर देंगे डबल क्रोशिया और लास्ट के जो चार डबल क्रोशिया है इन पर बैक पोस्ट बनाएँगे। तो इस तरह से क्रोशिया डाल देंगे और डबल क्रोशिया के पीछे से ऐसे निकाल करके ये बनाया हमने पहला बैक पोस्ट, ये दूसरे डबल क्रोशिया पर बनाएँगे, यहाँ पर दूसरा बैक पोस्ट, फिर तीसरे डबल क्रोशिया पर तीसरा बैक पोस्ट और फिर ये चौथा डबल क्रोशिया इसके ऊपर चौथा बैक पोस्ट। चार हमने बैक पोस्ट बनाए। अब सेंटर में आकर फिर वही करना है हमें, तीन डबल क्रोशिया, एक हमने बना लिया, दूसरा डबल क्रोशिया और तीसरा डबल क्रोशिया, फिर बनाएँगे दो चेन और सेम चेन में ही बनाएँगे फिर तीन डबल क्रोशिया। बिल्कुल सेम जैसे हमने पहला राउंड लगाया था ऐसे ही लगाना है हमें ये भी। अब यहाँ पर देखिए हमारे यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया है, ये लास्ट वाला स्किप कर देंगे और ये जो चार डबल क्रोशिया है इन चारों के ऊपर बैक पोस्ट बनाएँगे। यहाँ पर देखिए पहले डबल क्रोशिया के ऊपर बनाया हमने बैक पोस्ट और ये दूसरे वाला डबल क्रोशिया इसके ऊपर बैक पोस्ट, फिर तीसरे वाला डबल क्रोशिया इसके ऊपर बैक पोस्ट,
फिर ये चौथे वाला डबल क्रोशिया इसके ऊपर बैक पोस्ट और ये वाला छोड़ देंगे लास्ट वाला। अब आ गई फ्रंट पोस्ट पर। फ्रंट पोस्ट के ऊपर हर बार ऐसे ही करना है। फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट बनाना है, थोड़ा सा लंबा करके बनाएँगे हम इसको। अब आ गए देखिए फिर इस कली पर फिर ऐसे ही करेंगे, पहला स्किप करेंगे और जो ये चार डबल क्रोशिया है चारों के ऊपर बैक पोस्ट बना लेंगे। सेंटर में तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया, फिर चार बैक पोस्ट, पांचवा छोड़ देंगे और फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट। तो इस तरह से हम इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। और इसके आगे एक राउंड और सेम ऐसे ही लगाऊँगी मैं। जैसे देखिए अभी हमने ये वाला लगाया है, उसमें भी हम ऐसे ही करेंगे, पहला छोड़ देंगे, बाकी जितने भी देखिए छह हमारे पास डबल क्रोशिया, छह के ऊपर बैक पोस्ट बनाएँगे, बीच में तीन डबल क्रोशिया, दो चेन, तीन डबल क्रोशिया, फिर इनके ऊपर बैक पोस्ट और फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट। तो इस तरह से करते हुए मैं ये राउंड भी पूरा करूँगी और इससे नेक्स्ट वाला भी पूरा करके उसके बाद आपको बताऊँगी कि कैसे करना है। अब यहाँ पर देखिएगा राउंड को कंप्लीट करके मैंने ज्वाइन कर दिया और एक चेन लेकर के धागे को कट कर दिया। अब यहाँ से हम अपने दूसरे कलर का वर्क शुरू करेंगे। तो देखिएगा हमें क्या करना है, व्हाइट कलर में पहले हम नोट लगाएँगे और नोट लगाने के बाद अब देखिए जो हमारे यहाँ पर ये डबल क्रोशिया है जो हमने बैक पोस्ट बनाए थे, तो यहाँ पर शुरू से काउंट करेंगे एक दो तीन, तीन छोड़ देंगे और जो ये चौथे वाला है इसके ऊपर की जो चेन है यहाँ पर हम इसको ऐसे डाल करके यहाँ पर बना देंगे एक सिंगल क्रोशिया। चौथे वाली चेन में शुरू की तीन हम स्किप करेंगे। अब देखिए ये जो धागा है इसको हम साथ में लेकर चलेंगे व्हाइट वाले को। और इसके बाद देखिए हमारे पास जितने भी डबल क्रोशिया के ऊपर जितनी भी चेन है सबके ऊपर हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में भी सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, इससे नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, हर एक चेन पर सिंगल क्रोशिया बनाते हुए चले जाएँगे। लास्ट में देखिए अभी एक बची है चेन, इसके ऊपर भी सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से बनेगा ये। तीन हमने स्किप कर दी और चौथे से हमने शुरू किया। अब बीच में जो दो चेन बनाई थी वहां पर आ गई, इसके अंदर बनाएंगे हम दो सिंगल क्रोशिया, दो सिंगल क्रोशिया के बाद दो चेन और फिर इसी के अंदर दो सिंगल क्रोशिया। ठीक है, अब यहाँ से देखिए पहला पहला डबल क्रोशिया हमारा ये, इसके बराबर में देखिए ऊपर ये जो चेन है इसी चेन पर बनाएंगे एक सिंगल क्रोशिया, फिर इससे नेक्स्ट चेन पर जाएंगे, यहाँ पर भी सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट वाली पर भी सिंगल क्रोशिया। अब हमें यहाँ पर देखिए लास्ट की तीन छोड़ देनी है, एक दो तीन, तीन चेन छोड़नी है। अभी हमारे पास तीन और बची है तो तीनों पर बनाएंगे ऐसे एक एक सिंगल क्रोशिया। हर एक चेन पर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है इस तरह से देखिएगा। अब लास्ट के एक दो तीन इनको स्किप कर देंगे और यहाँ पर बनाएंगे हम एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन लेकर के अब यहाँ की तीन स्किप कर दी हमने, फ्रंट पोस्ट भी स्किप करेंगे। फ्रंट पोस्ट के बाद देखिए फिर हमारे डबल क्रोशिया शुरू हो गए थे जो हमने बैक पोस्ट बनाए थे, एक दो तीन, तीन स्किप करके फोर्थ वाली चेन में ऐसे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हमें ऐसे ही करना है इस पत्ती के ऊपर भी हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है।
देखिएगा, इस तरह से एक चेन और बचती है, इस पर भी बनाएँगे सिंगल क्रोशिया। अब हम सेंटर में आ गई दो चेन के अंदर तो यहाँ पर बनाएँगे दो सिंगल क्रोशिया और फिर दो चेन और फिर दो सिंगल क्रोशिया। अब हम यहाँ पर जितनी चेन है सब में सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, बाद के जो तीन है इनको यहाँ पर छोड़ देंगे। यहाँ तक बनानी है हमें सिंगल क्रोशिया, फिर पाँच चेन लेकर के ये फ्रंट पोस्ट भी छोड़ना है और यहाँ से फिर ये तीन चेन छोड़ देंगे, तीन डबल क्रोशिया की, फिर यहाँ से स्टार्ट करेंगे। जैसे देखिए हमने यहाँ पर किया, सेम ऐसे ही करते हुए राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिएगा हम राउंड के लास्ट में आ गए हैं और यहाँ पर आकर हम पाँच चेन बनाएँगे। तीन, चार, पाँच पाँच चेन बना करके अब देखिए शुरू में जो हमने यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाया था इसमें जाएँगे चेन में और ऐसे स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर लेंगे। अब हमें यहाँ टॉप तक जाना है, ऊपर तक, तो कैसे करेंगे, यहाँ से हर एक चेन के अंदर से ऐसे स्लिप स्टिच करते चले जाएँगे और इसको हम टाइट हाथ से नहीं करेंगे, हल्का सा हमें लूज हाथ रखना है, नहीं तो यहाँ पर हमारा वर्क ये ऐसे टाइट हो जाएगा। हल्का सा लूज हाथ रख के इसको निकालते जाएँगे चेन में से और स्लिप स्टिच करते जाएँगे। इस तरह से हर एक चेन में हमने स्लिप स्टिच किया। अब ये देखिए हम आ गए हैं यहाँ पर दो चेन के अंदर, जो हमने दो चेन बनाई थी यहाँ पर भी हम स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन लेकर के हम इसी के अंदर यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। अब इसके बाद देखिए हम इस लूप के अंदर काम करेंगे तो क्रोशिया पर ऐसे तीन बार धागा लपेटेंगे। हम ट्रिपल क्रोशिया बनाते हैं, उसमें दो बार धागा लपेटते हैं। अब हम तीन बार धागा लपेटेंगे, फोर्थ क्रोशिया बनाएँगे और तीन बार धागा लपेट करके इस लूप के अंदर चले जाएँगे सीधे ऐसे और यहाँ से लूप निकाल लेंगे। अब दो लूप एक बार निकाल देंगे, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार। तो ये देखिए इसकी हाइट के बराबर आ गया है। अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएँगे। तीन चेन बना करके इसके अंदर से ऐसे होल के अंदर से डाल करके सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर तीन बार धागा लपेटेंगे, फिर इसी लूप के अंदर डालेंगे क्रोशिया को, फिर दो लूप एक बार निकालेंगे, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार, दो लूप एक बार। फिर हम तीन चेन बनाएँगे और यहाँ होल में ऐसे डाल करके क्रोशिया को ऐसे सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए जैसे हमने दो बार बनाया ऐसे ही हमें आगे बनाना है। तीन बार धागा लपेटेंगे, लूप के अंदर से ऐसे क्रोशिया डालेंगे, दो बार लूप निकाल दे, दो लूप को एक साथ निकाल लेंगे, दो को एक साथ और दो को एक साथ और दो को एक साथ। फिर तीन चेन लेंगे और इस होल के अंदर से ऐसे सिंगल क्रोशिया कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने एक दो तीन, तीन बार बना लिया। ऐसे मैं पांच बार और यहाँ पर बनाऊंगी, फिर उसके आगे दिखाती हूँ आपको। आठ बार फोर्थ क्रोशिया बनाने के बाद देखिए हमने यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ बार बनाया और यहाँ पर ये तीन चेन बना करके सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब इसको हमें ज्वाइन करना है तो यहाँ पर देखिए जो हमने ये दो चेन बनाई थी सेंटर में, इसके सेंटर में यहाँ पर ऐसे डाल करके सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए इस तरह से ज्वाइन होकर के यहाँ पर ये एक पत्ती की शेप में आ गया है। अब हम यहाँ से फिर से ऐसे ही करेंगे, तीन बार धागा लेंगे क्रोशिया के ऊपर और इस लूप के अंदर से ऐसे ही हमें आठ बार ये फोर्थ क्रोशिया बनाना है। ये हमने पहला बनाया, अब तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर के इसके अंदर होल में डाल करके सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए आगे मैं ऐसे ही वर्क करूँगी, इसके अंदर आठ बार ये फोर्थ क्रोशिया बना करके फिर इसको हम यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे, जैसे मैंने अभी यहाँ पर बताया है, और सेम ऐसे ही करते हुए पूरे राउंड को हम कंप्लीट कर लेंगे। अब हम अपने वर्क के एंड में आ गए और देखिए यहाँ पर हमने ये ट्रिपल फोर्थ क्रोशिया बना करके यहाँ पर ये सिंगल क्रोशिया बना लिया, तीन चेन बना करके। अब हम इसको ज्वाइन करेंगे, जो शुरू में देखिए हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाया था सेंटर में, इसकी चेन में जाएँगे और ऐसे एक इसको स्लिप स्टिच कर देंगे और फिर एक चेन लेकर के धागे को हमें यहाँ पर कट कर देना है और इस धागे को अंदर की साइड एडजस्ट करेंगे। और देखिए अगर आपको लगता है आपके घेरे में यहाँ पर झोल आ रहा है तो आप यहाँ पर आठ की जगह नौ फोर्थ क्रोशिया भी बना सकते हैं। जो हमने ये बनाई है लंबे वाले क्रोशिया, आप नौ भी कर सकते हैं यहाँ पर, और बड़ी ड्रेस बनाएँगे तो उसमें दस भी कर सकते हैं। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग देख लें। तो देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारी सी हमारी ड्रेस बन करके रेडी हो गई है। अब हम पगड़ी बनाना शुरू करते हैं। तो पगड़ी बनाने के लिए वूल में हमने देखिए ऐसे नोट लगाई। नोट लगाने के बाद चेन बनाएँगे, एक दो तीन चार, ऐसे हम यहाँ पर ट्वेंटी नाइन चेन बना लेंगे। ट्वेंटी नाइन चेन बनाकर यहाँ पर थंब रखेंगे और फिर दो चेन और बनाएँगे। अब जो ये ट्वेंटी नाइन वाली हमारी चेन थी, यहाँ पर हमें ऐसे हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, तीनों लूप का एक करना है और फिर इससे नेक्स्ट चेन में जाना है। और यहाँ पर भी देखिए इस तरह से हमारे पास तीन लूप है, तीनों का एक करेंगे। तो यहाँ पर हर एक चेन के अंदर देखिए इस तरह से हमें हाफ डबल क्रोशिया बना करके रो को कंप्लीट करना है। रो कंप्लीट करने के बाद अब हम दो दो चेन बनाएँगे और वर्क को ऐसे टर्न कर देंगे। टर्न करने के बाद देखिए पहली वाली चेन हमारी ये है, इसके अंदर हम ऐसे डाल देंगे क्रोशिया हुक को और यहाँ पर फिर हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये जो दूसरी रो है ऐसे ही हम इसको कंप्लीट करेंगे। हर एक चेन में एक एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे और इसके आगे एक रो और बनाऊँगी मैं, तीसरी रो वो भी ऐसे ही हाफ डबल क्रोशिया की बनाऊँगी। तो ऐसे हमारी एक स्ट्रिप बन के तैयार हो जाएगी। तो चलिए इसको बना लेते हैं, फिर आगे दिखाती हूँ आपको।
अब यहाँ पर देखिएगा हमारी स्ट्रिप बन करके रेडी हो गई है। इसको हम बाद में सिलेंगे, पहले हम इसके लिए कलगी बनाएँगे। तो कलगी बनाने के लिए यहाँ पर वूल को देखिए मैंने ले लिया है और इसमें मैं पहले मैजिक रिंग बनाऊँगी। मैजिकल रिंग बनाने के लिए ऐसे देखिए इस तरह से मोड़ देंगे और क्रोशिया से इस धागे को यहाँ से पिक करेंगे। अब यहाँ पर हम तीन चेन बनाएँगे और इस लूप के अंदर से हमें डबल क्रोशिया बनानी है। एक तीन की चेन और एक हमने डबल क्रोशिया बनाया, दो बन गए। तो इस सर्कल के अंदर हमें यहाँ पर दस डबल क्रोशिया बनाने हैं। चलिए मैं दो दस डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको।
दस डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब हम ये धागा यहाँ से पकड़कर ऐसे देखिए खींच देंगे और फिर यहाँ से दूसरे कलर की वूल को ज्वाइन करेंगे और इसमें देखिए ऐसे नोट लगा करके इस लूप के अंदर से यहाँ से ऐसे निकाल लेंगे। और फिर हम बनाएँगे यहाँ पर एक, दो, तीन तीन चेन और तीन चेन बना करके देखिएगा इसी चेन के अंदर हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है जिसके बराबर में यहाँ पर ये चेन है। और देखिए ये जो धागा है इसको हम ऐसे साथ में लेकर के ऐसे चलेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक चेन बनाएँगे और एक चेन स्किप करके इससे नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। और फिर इसके बीच में हम तीन चेन बनाएँगे। तीन चेन बना करके सेम जगह पर ही एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से देखिए ये we stitch बन जाएगा। फिर हम यहाँ पर एक चेन लेंगे और एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर के इसी के अंदर एक डबल क्रोशिया फिर से बना देंगे। फिर से देखिए हमारे पास यहाँ पर वी स्टिच बन गया है इस तरह से। अब एक चेन लेंगे, एक चेन लेने के बाद एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया और फिर यहाँ पर तीन चेन और फिर इसी के अंदर एक डबल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से बना करके फिर देखिए एक चेन बनाएँगे और एक चेन स्किप करके नेक्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएँगे और फिर तीन चेन और फिर इसी के अंदर एक डबल क्रोशिया बना देंगे। अब एक चेन लेकर के इस धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे। धागा कट करने के बाद अब देखिए हमने व्हाइट वाला धागा यहीं पर छोड़ दिया था, इससे हम यहाँ पर वर्क करेंगे। तो देखिए जो शुरू में हमने ये वी स्टिच बनाया हुआ है इसके अंदर से क्रोशिया को ऐसे डाल देंगे और इस धागे को यहाँ से ऐसे पिक कर लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर एक चेन बनाएँगे। एक चेन बना करके इसके अंदर सबसे पहले हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। हाफ डबल क्रोशिया बनाकर इसी के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे एक बार और फिर देखिएगा ये दो बार और फिर यहीं पर ये तीसरी बार, तीन हमने डबल क्रोशिया बनाए। इसके बाद इसी जगह पर एक हाफ डबल क्रोशिया बना देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने पहले हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर एक हाफ डबल क्रोशिया बनाया। अब इसके बाद जो हमने बीच में एक चेन ली थी यहाँ पर जाएँगे और सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन कर देंगे। अब जो नेक्स्ट वाला देखिए वी स्टिच है, इसके अंदर जाएँगे, यहाँ पर पहले एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर इसी के अंदर तीन बार डबल क्रोशिया, एक, दो और फिर ये तीन, तीन बार डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब बनाएँगे एक हाफ डबल क्रोशिया यहीं पर, जैसे हमने देखिए पहले बनाया था यहाँ पर, सेम ऐसे यहाँ पर बनाया। अब बीच में एक चेन का जो स्पेस है यहाँ पर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह से सारे वी स्टिच जो हैं सब में मैं ऐसे ही वर्क कर लूँगी। तो चलिए कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। लास्ट में आकर देखिए वी स्टिच के अंदर हमने यहाँ पर लास्ट में हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन लेंगे और देखिए बीच में जो सर्कल है, जो स्पेस है, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ले जा कर के हम इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे।
ये देखिएगा इस तरह से। और फिर इसके बाद तीन चेन लेंगे और तीन चेन लेकर के यहाँ से देखिए सीधे इस वी स्टिच में जाएँगे और यहाँ पर जाकर इसको स्लिप स्टिच कर देंगे। तो और एक चेन लेकर के धागे को हमें यहाँ पर कट कर देना है। अब जो देखिए हमारे पास यहाँ पर ये दो धागे हैं, दोनों को हम पीछे नोट लगा करके एडजस्ट कर देंगे। अब हमारी ये कलगी बन करके रेडी हो गई है और एक छोटी सी कलगी और बनाएँगे हम। देखिए स्काई ब्लू कलर से ऐसे मैजिकल रिंग बना करके क्रोशियो को देखिए इसके अंदर से ऐसे धागा निकाल लेंगे और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएँगे और फिर इसी के अंदर हम यहाँ पर बनाएँगे आठ बार डबल क्रोशिया। एक हमने तीन की चेन बनाई और देखिए दो हमने डबल क्रोशिया बनाई, फिर ये तीसरा डबल क्रोशिया और यहाँ पर ये चार, एक, दो, तीन, चार, पाँच हो गई, सॉरी पाँच हो गई, एक तीन की चेन भी थी, छः और फिर ये सात और एक बार और बनाएँगे आठ। आठ बार बना करके धागे को खींच देंगे यहाँ से पकड़ करके, देखिए इस तरह से ऐसे। अब इसके बाद हमें यहाँ पर एक, दो, तीन चेन बनानी है और सेम जगह पर ही इसी चेन के अंदर बनाएँगे हम ऐसे एक बार डबल क्रोशिया, फिर एक बार और बना लेंगे। दो बार हमने डबल क्रोशिया बनाया, एक तीन की चेन हो गई। इससे नेक्स्ट चेन में जाएँगे, यहाँ पर दो बार डबल क्रोशिया बना देंगे। तो सारी जितनी भी ये चेन है सभी में ऐसे ही दो दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए हमारी ये कलगी भी बन करके रेडी हो गई है, छोटी सी कलगी। अब हम इस पगड़ी को सिलेंगे। तो देखिए हमने ये जो बेस बनाया था, पट्टी बनाई थी, इसको हम यहाँ से देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिएगा इस तरह से। इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब हमें पहले इसमें यहाँ पर टाँका लगा देना है। पगड़ी सिलना मैंने कई वीडियोस में आप बताया हुआ है, आप वीडियोस चेक कर सकते हैं मेरे चैनल पर। अब इन दोनों पट्टियों को देखिए यहाँ से और यहाँ से इन दोनों को मिला देंगे ऐसे और मिला करके इसमें ऐसे हम इसको सिलेंगे। ये देखिएगा इस तरह से। सिलने के बाद अब हम इसको पीछे की साइड देखिए यहाँ पर ऐसे मिलाएँगे। तो जो सेंटर में है यहाँ पर इसके अंदर निडल डाल करके इसको एक बार हम यहाँ से ऐसे पक्का कर देंगे। और पक्का करने के बाद अब हमें इस पोर्शन को सिलना है। पहले हमें इधर की साइड से सिलना है, एक साइड का पोर्शन सिलेंगे और फिर दूसरी साइड का सिलेंगे। तो जितना भी ये ओपन है, देखिए जहाँ तक मेरी उंगली ये अंदर से नजर आ रही है, यहाँ पर देखिएगा आप, ये धागे अंदर कर देते हैं, ये उंगली साफ दिखाई दे रही होगी आपको। जितना भी ये ओपन पोर्शन है सिर्फ हमें यहाँ तक सिलना है। ये देखिएगा यहाँ तक सिलने के बाद अब निडल को हम फिर से सेंटर में लेकर आएंगे यहाँ पर, जहाँ से हमने इधर की साइड सिलना शुरू किया था, और अब हम इधर का पोर्शन सिलेंगे। तो यहाँ पर भी देखिए हमें ऐसे ही करना है, जितना ये ओपन पोर्शन है देखिए उंगली नजर आ रही है, यहाँ तक हमें इसको सिलना है ओपन तक।
ये देखिएगा, पगड़ी सिलना बहुत ही आसान है। आप देखते रहिए वीडियो में और इसी तरह से सिलते रहिए तो आपको पगड़ी सिलना आ जाएगी। और भी कई वीडियोस में है पगड़ी सिला, सिलना मैंने बताया हुआ है, आप उन वीडियोस को जाकर के देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमने इसको लगा लिया। अब इसके बाद हम एक कलगी ऐसे यहाँ पर अटैच कर देंगे। तो इस धागे को देखिए नीचे से ही हम यहाँ पर ऐसे निकाल लेंगे। इस कलगी को हम यहाँ पर ऐसे अटैच कर देंगे। इसमें दो तीन टाके बहुत अच्छे से लगा देंगे पक्के पक्के से। यहाँ पर देखिएगा इस तरह से छोटे छोटे टाके हमें लगाने हैं ताकि ये दिखाई भी ना दें, ये हाइड हो जाते हैं वूल के अंदर। अब इस नीडल को देखिए हम यहाँ से ऐसे पीछे की साइड ऐसे निकाल लेंगे इधर की साइड से, क्योंकि हमें अभी यहाँ पर दूसरी कलगी को सिलना है। तो देखिए ये जो हमने दूसरी कलगी लगाई है इसको अब हम नीडल को इस कलगी के पीछे से देखिए ऐसे निकाल देंगे। और ऐसे निकालने के बाद अब इसको हम यहाँ से देखिए यहाँ से सिल देंगे, पीछे से ही पकड़ लेंगे इसको और यहाँ से इसको ऐसे सिलते जाएंगे। पहले एक साइड से सिल देंगे और फिर देखिए टाँके लगाते जाएंगे, पीछे से कुछ भी नहीं दिखने वाला है। आराम आराम से आप इसको ऐसे सिलते जाएं। देखिए यहाँ से ये देखिएगा। और अब हम यहाँ पर ही इसमें नोट लगा देंगे। चाहे तो आप नीचे की तरफ भी निडल को निकाल कर नोट लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको यहीं पर लगा दूंगी, ये कुछ भी नहीं दिखाई देगा क्योंकि बारीक धागा है, इसलिए मैं वूल से नहीं सिलती हूँ, सिर्फ धागे से ही सिलती हूँ, जिससे कि वो हाइड हो जाता है, वो दिखाई नहीं देता। अब हम इस पगड़ी को थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे, तो चलिए कर लेते हैं डेकोरेट। डेकोरेट करने के बाद देखिएगा फ्रेंड्स, हमारी पगड़ी कुछ इस तरह से बन करके रेडी हो गई है। और यहाँ पर जो पगड़ी बनाई है हमने तीन नंबर laddu gopal ji के लिए बनाई है। हमने यहाँ पर देखिए टोटल तीस चेन ली थी। अगर हम चार नंबर के लिए बनाएंगे तो यहाँ पर हम चालीस चेन लेंगे। और देखिएगा ये है हमारी आज की ड्रेस तीन और चार नंबर कान्हा जी की। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये ड्रेस और पगड़ी, पसंद आई है वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करना, जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।